Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे insect ecology and integrated pest management के नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन, जो कि है effect of abiotic factors like temperature, moisture, humidity, rainfall, light, atmospheric pressure and air currents. देखो, लास्ट लेक्चर में हमने बेसिक सा मतलब समझा कि Insect_ecology होती क्या है, abiotic factors क्या हैं, और अब हम इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे कि ये जो अलग-अलग abiotic factors हैं, यानी कि नॉन लिविंग फैक्टर्स हैं, इनका क्या इफेक्ट पड़ता है किसी भी इंसेक्ट पॉपुलेशन के ऊपर। तो देखो, सबसे पहला तो abiotic factors हमने, अ, लास्ट वीडियो लेक्चर में भी डिस्कस किया था। abiotic factors का मतलब होता है नॉन लिविंग फैक्टर्स जो environment में प्रेजेंट हैं। अब इन्हीं फैक्टर्स को हम physical factors, non living factors या डेंसिटी इंडिपेंडेंट फैक्टर्स के नाम से भी जानते हैं। वैसे तो टाइटल में ही सारे जो फैक्टर्स हैं उनका नाम मेंशन किया गया है, फिर भी अगर हम देखें तो abiotic factors के अंदर कौन-कौन से फैक्टर आएंगे, लाइक temperature हो गया, moisture एंड humidity हो गया, rainfall, light, atmospheric pressure, air currents, water, ये सारे जो फैक्टर्स हैं ये एबायोटिक के अंदर कंसिडर किए जाते हैं। बहुत बार एग्जाम्स में क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है which one of the following is not a abiotic factor, तो इस हिसाब से आपको ध्यान में रखने हैं कि abiotic factors क्या होते हैं। अब इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट आता है सबसे पहले वो आता है temperature, जिसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखो, बेसिकली हम जब फैक्टर्स की स्टडी करते हैं तो हम ऑल ओवर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है उसके ऊपर स्टडी करते हैं। जैसे कि हो सकता है कि एक पर्टिकुलर रेंज में मैक्सिमम नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म जो है वो ग्रो करते हों एक जो temperature रेंज है उसके अंदर, लेकिन वो temperature रेंज सभी ऑर्गेनिज्म के ऊपर लागू हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। एक्सेप्शंस जो होते हैं वो हमेशा प्रेजेंट रहते हैं नेचर में। तो temperature जो है वो डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता है इंसेक्ट्स के डिस्ट्रीब्यूशन को पूरे environment में। ये इफेक्ट डायरेक्टली अफेक्ट करता है कौन-कौन सी प्रोसेसेस को, जैसे डिस्पर्सल हो गया इंसेक्ट्स का, डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, उनका मूवमेंट हो गया, development, metabolism, fecundity rate. Fecundity rate का मतलब होता है egg laying capacity of female insect, उसको बोला जाता है फेकेंडिटी। तो इन सबको ये डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता है। अगर कुछ एक्सेप्शंस को छोड़ दें, अभी हमने बोला कि जो भी हम बात करेंगे यहाँ पर उसके कुछ एक्सेप्शंस हो सकते हैं। अगर कुछ एक्सेप्शंस को छोड़ दिया जाए तो 0 डिग्री सेल्सियस temperature पर सारे जो डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ होती हैं वो एकदम सीज हो जाती हैं, यानी कि 0 डिग्री सेल्सियस तापमान और उससे नीचे का जो temperature है वहाँ पर कोई भी डेवलपमेंटल एक्टिविटी नहीं देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो फेवरेबल temperature की रेंज है वो भी particular species to species depend करती है, जैसा हमने अभी बोला। ज़रूरी नहीं है कि जो ह्यूमंस एनिमल्स के लिए जो temperature रेंज सूटेबल है वही बाकी अदर इंसेक्ट्स या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए हो। इसीलिए हम बोलते हैं कि जनरली जो टेरिस्ट्रियल एनिमल्स होते हैं वो एक wider range of favourable temperatures के अंदर कंसिडर किए जाते हैं। अब देखो, अगर हम देखें कि बॉडी temperature के मेंटेनेंस के आधार पे एनिमल्स को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए बेसिकली। वो तीन कैटेगरीज कौन सी हैं? Warm blooded animal, cold blooded animal and socio homeothermic animal.
देखो वार्म ब्लडेड वाले का दूसरा नाम पूछा जाता है, इसे ही होम्योथर्मिक या एंडोथर्मिक के नाम से जाना जाता है। तो बहुत बार डेफिनेशन पूछ ली जाती है कि एंडोथर्मिक क्या होते हैं। तो ऐसे एनिमल्स जो कि अपनी बॉडी के जो temperature है उसको मेंटेन करके रखते हैं एटमॉस्फेरिक temperature की तुलना में, जैसे कि मैमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए। और कोल्ड ब्लडेड का मतलब होता है, इसका दूसरा नाम है पोइकिलोथर्मिक, यानी कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स को पोइकिलोथर्मिक भी बोला जाता है, जो कि अपने बॉडी का temperature एटमॉस्फेयर के temperature के अकॉर्डिंग चेंज कर लेते हैं। देखो इसको सिंपल से समझे तो वार्म ब्लडेड एनिमल आप ह्यूमन बींग्स को लेके चलें कि जब बाहर अगर बहुत ज़्यादा temperature है तो हमारी जो बॉडी है वो स्वेटिंग करने लग जाती है, पसीना आने लग जाता है, ताकि हमारा जो बॉडी का temperature है वो मेंटेन रहे, उतना ही रहे। लेकिन जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, जो कोल्ड ब्लडेड इंसेक्ट्स होते हैं, वो क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर में जितना temperature हुआ, जैसे सपोज कि एटमॉस्फेयर में 35 degree Celsius change temperature increase हुआ 5 डिग्री से 2 डिग्री से, तो वो अपने बॉडी में भी उसी तरीके का चेंज कर लेते हैं temperature में, जिसका एग्जाम्पल है इंसेक्ट्स। तो याद रखना कोल्ड ब्लडेड को पोइकिलोथर्मिक कहा जाता है। नेक्स्ट आता है सोशियो होम्योथर्मिक, जिसके अंदर हम हनी बीज जो हैं उसको कंसिडर करते हैं, तो आपको इसका एग्जाम्पल ध्यान में रखना है। अब देखो जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, जिन्हें हम पोइकिलोथर्मिक एनिमल्स बोलते हैं, वो 10 डिग्री सेल्सियस temperature के नीचे ग्रो नहीं कर सकते। और जो ऑप्टिमम temperature होता है किसी भी इंसेक्ट के डेवलपमेंट का, ये आपको याद रखना है कि जो ऑप्टिमम temperature होता है वो कितना होता है, 10 से 35 डिग्री सेल्सियस होता है। फिर हम यहाँ पर अगर बोलें कि इंसेक्ट जो हैं वो किस तरीके से अपने temperature को मेंटेन करके रखते हैं, तो आपने क्रायो प्रोटेक्टेंट नाम सुना होगा। क्रायो प्रोटेक्टेंट्स ऐसे जो कि इंसेक्ट्स को पर्टिकुलर उनकी जो बॉडी है उसमें जो हीमोलिम्फ प्रेजेंट है उसको आइस क्रिस्टल्स में चेंज नहीं होने देते। तो ऐसे कंपाउंड्स जैसे ग्लिसरॉल हो गया, सोर्बिटोल हो गया, ये ऐसे कंपाउंड्स उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट, temperature में ही दो टर्म्स आती हैं, हाइबरनेशन एंड एस्टिवेशन। ये दोनों ही टाइप की टर्म्स जो हैं वो डायरेक्टली एग्जाम्स में पूछी जाती हैं कि हाइबरनेशन क्या होता है। देखो जब अनफेवरेबल कंडीशंस आते हैं तो इंसेक्ट्स क्या करते हैं, एक डोरमेंसी के अंदर चले जाते हैं। तो अगर ये डोरमेंसी पीरियड लो temperature की वजह से हो रहा है उससे हम बोलेंगे हाइबरनेशन, और अगर हाई temperature सीजन में हो रहा है तो उसे हम बोलेंगे एस्टिवेशन। तो डायरेक्टली याद रखना, हाइबरनेशन मतलब लो temperature में और एस्टिवेशन मतलब हाई temperature में। तो hibernation is the period of suspended activity, यानी कि उन वो जो अपनी डेवलपमेंट प्रोसेस चल कर रहे थे, मेटाबॉलिक एक्टिविटी जो उनके अंदर हो रही थी वो सस्पेंडेड हो गई है एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए। In individual occurring during seasonal low temperature में होगी तो उसे हाइबरनेशन बोलेंगे, while aestivation is a period of suspended activity in individuals occurring during seasonal high temperature और इन ड्राई सीजन्स। ये दोनों ही तरीके की जो पर्टिकुलर डेफिनेशंस हैं वो आपको ध्यान में रखनी है, डायरेक्टली एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। अब क्योंकि हमें तो इन, हम जब एंटोमोलॉजी पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए at least one to two examples कि किस तरीके से टेम्परेचर इंसेक्ट्स को अफेक्ट करता है। तो आपने सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल पढ़ा होगा राइस का वीविल। राइस वीविल जो है वो स्टोरेज बिन्स जो होते हैं जहाँ पर उसको राइस को स्टोर करके रखा जाता है उसकी अपर लेयर्स में पाया जाता है। क्यों? क्योंकि जो नीचे वाली लेयर्स होती हैं वहाँ पर वार्म टेम्परेचर होता है और ये बत्तीस degree Celsius, thirty two degree centigrade से ज़्यादा, अ, इसके लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, ये टॉलरेट नहीं कर पाता है राइस वीविल जो पर्टिकुलर इंसेक्ट है। तो इस तरीके से जो टेम्परेचर है वो, अ, अफेक्ट करता है इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन, उनके डेवलपमेंट, उनके डिस्पर्जल को। इसके अलावा एक टर्म आती है थर्मल कांस्टेंट। देखो थर्मल कांस्टेंट क्या होता है, बेसिकली एक पूरी डेवलपमेंट, अ, लाइफ हिस्ट्री में एक पूरी जो डेवलपमेंट स्टेजेस होती हैं उनको कंप्लीट करने के लिए टोटल हीट एनर्जी कितनी रिक्वायर्ड होती है किसी भी पर्टिकुलर स्पीसीज को, उसे बोलते हैं थर्मल कांस्टेंट, जिसे कि डे पर आवर डिग्रीज के अंदर, अ, मेजर किया जाता है। फिर हमारा नेक्स्ट ये जो टेम्परेचर और डिस्पर्जल जिसमें हमने अभी राइस वीविल के बारे में डिस्कस किया, और इसके साथ ही हम अगर बोलें डेजर्ट लोकस्ट जो है सिस्टोसर्का ग्रेगेरिया, आपको नाम ध्यान में होना चाहिए, वो उ-, उसको भी उसकी फ्लाइंग के ऊपर भी डायरेक्टली टेम्परेचर का इन्वॉल्वमेंट होता है। नेक्स्ट हमारा फैक्टर आता है abiotic factor moisture. देखो moisture काफ़ी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। moisture का मतलब क्या होता है, पानी से समझ सकते हैं हम, वाटर मीनिंग moisture. तो नेचर में इंसेक्ट्स जो हैं उनकी एक अलग रेंज ऑफ moisture कंडीशंस होती है। कुछ बहुत फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं और कुछ बहुत एकदम डेजर्ट वाले रीजन्स में भी पाए जाते हैं। तो टेम्परेचर की तरह ही moisture की भी एक वाइड रेंज देखने को मिलती है इंसेक्ट्स में adaptation के लिए। इसमें भी जैसे adults of Locust migratoria and Schistocerca gregaria जो हैं, जिसे हम, अ, टिड्डी के नाम से जानते हैं बेसिकली लोकल लैंग्वेज में, इन ये जो हैं बेसिकली ये ज़्यादा सेक्सुअली मैच्योर होती हैं अगर रिलेटिव humidity सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा हुई एटमॉस्फेयर में। इसके अलावा अगर हम बोलें कि जो moisture है उसको अगर कंट्रोल करना है तो भी इंसेक्ट्स जो हैं उनमें एडेप्टेशंस एक्सेप्ट किए जाते हैं उनकी बॉडी में, जैसे मॉर्फोलॉजिकल adaptation हो गया, बायोलॉजिकल adaptation हो गया, फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशंस हो गए। जैसे अगर हम बोलें मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशंस में वो, अ, विंगलेस हो जाते हैं या उनकी बॉडी में पिगमेंट्स का प्रोडक्शन होना स्टार्ट होने लग जाता है। पर अगर हम बोलें वाटर जो है वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वाटर के बिना तो कुछ भी नहीं है। टेम्परेचर के बाद में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट moisture है इंसेक्ट्स के लिए, क्योंकि ऑलमोस्ट इंसेक्ट्स का eighty to ninety percent of the body part होता है वो वाटर से मिलके बना होता है, और उसको कौन पर्टिकुलरली इन्फ्लुएंस करता है, उसको इन्फ्लुएंस करता है ये रिलेटिव humidity से ही इन्फ्लुएंस होते हैं।
नेक्स्ट आता है rainfall. अब देखो rainfall भी क्लोजली रिलेटेड होता है humidity के साथ में, क्योंकि जितनी ज़्यादा rainfall होगी उतनी ज़्यादा रिलेटिव humidity होगी, या rainfall के ऊपर ही रिलेटिव humidity डिपेंड करती है। अगर इसमें एग्जांपल्स की बात करें तो देखो अगर जैसे सपोज बारह point twelve point five centimetre से ज़्यादा समर के अंदर अगर बारिश हो गई तो ये कटवर्म्स के लिए फेवरेबल नहीं है। कटवर्म्स जैसे टोबैको में और, अ, चने में जो कटवर्म्स जो इंसेक्ट लगता है पर्टिकुलरली उसके लिए फेवरेबल नहीं होगा। इसी तरीके से अगर दस या दस से बारह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर से कम की बारिश हुई समर सीजन में तो ये नेक्स्ट सीजन में किसी भी पर्टिकुलर इंसेक्ट के आउटब्रेक को निर्धारित करता है। इसी तरीके से अगर हम एग्जाम्पल लें कि जो डेजर्ट लोकस्ट होती है वो अगर सफिशिएंट moisture नहीं हुआ तो वहाँ पर एग ले नहीं करती है, वहाँ पर एग की लेइंग ही नहीं होगी। तो हम बोल सकते हैं जो भी abiotic factors हैं वो एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट रोल प्ले करते हैं किसी भी इंसेक्ट की पॉपुलेशन को डिसाइड करने में, उसके ग्रोथ, उसके डेवलपमेंट, उसकी फेकेंडिटी रेट, इन सारे फैक्टर्स को डिसाइड करने में। इसके अलावा अगर हम बोलें तो कि नेक्स्ट फैक्टर जो है वो आता है light. देखो light में भी हम बेसिकली बोलते हैं light का बेसिक मतलब क्या है या light का जो मेन सोर्स है वो क्या है। तो light का जो मेन सोर्स है, जो रेडिएंट एनर्जी है, वो, अ, जो सन है, सूरज जो है वही बेसिकली चीफ सोर्स है light का अर्थ की सरफेस के ऊपर। और जो light की वेवलेंथ 400 टू 760 एम एम होती है वो विजिबल रेंज के अंदर होती है। तो light की भी जो, अ, डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ हैं light की, लाइक इल्यूमिनेशन हो गया, फोटो पीरियड, हम वेवलेंथ को पढ़ते हैं, ये सारी light की प्रॉपर्टीज़ भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्फ्लुएंस करते हैं इंसेक्ट्स के लाइफ साइकिल को। तो इन जो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है कि light की जो इंटेंसिटी है उसको किस में मेज़र किया जाता है। तो light की इंटेंसिटी जो है उसको बेसिकली लक्स में मेज़र किया जाता है। लक्स एक यूनिट है जिसको काफ़ी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कि light की इंटेंसिटी को किस यूनिट में मेज़र करते हैं, तो इसको लक्स में मेज़र किया जाता है। अब देखो light जो है वो इंसेक्ट्स के मूवमेंट और इंसेक्ट के ओरिएंटेशन को अफेक्ट करती है। तो अगर अनडायरेक्टेड मूवमेंट हुआ इन रिलेशन टू light तो उसे बोला जाता है फोटोकाइनेसिस, और अगर डायरेक्टेड मूवमेंट होता है, अ, टुवर्ड्स या इन रिलेशन टू light तो उसे बोला जाता है फोटोटैक्सिस। ध्यान रखना light के कंपैरिजन में जब हम मूवमेंट की बात कर रहे हैं इंसेक्ट्स के तो अनडायरेक्टेड मूवमेंट हुआ तो उसे बोलेंगे फोटोकाइनेसिस, और डायरेक्टेड मूवमेंट हुआ तो उसे हम बोलते हैं फोटोटैक्सिस। ये दो, अ, चीज़ें आप ध्यान में रख सकते हैं। दूसरे एक इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं, अ, डायरेनल एंड नॉक्टर्नल। देखो कुछ इंसेक्ट्स होते हैं जो कि दिन के समय में एक्टिव होते हैं, कुछ होते हैं जो रात के समय में एक्टिव होते हैं। सेम वो प्लांट्स वाला सा कॉन्सेप्ट है कि कुछ के स्टोमेटा रात में खुलते हैं, कुछ के स्टोमेटा दिन में खुलते हैं। तो उसी तरीके से जो इंसेक्ट्स डे टाइम में एक्टिव होते हैं उन्हें डायूरेनल बोल दिया जाता है, और जो नाइट के टाइम पर एक्टिव होते हैं उन्हें नॉक्टर्नल बोल दिया जाता है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आता है कि जो ग्रब्स होते हैं ट्राइगोडर्मा स्पीसीज के, वो नेगेटिव रिलेशन या नेगेटिव रिएक्शन शो करते हैं light के अगेंस्ट, तो इसे हम बोलते हैं फोटो नेगेटिव फिनोमिना। तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। बाकी वही जैसे प्लांट्स के केस में हम पढ़ते हैं उसी तरीके से light के अकॉर्डिंग भी दो तरीके की इंसेक्ट स्पीसीज होती हैं, शॉर्ट डे स्पीसीज जैसे कि सिल्कवर्म हो गया और लॉन्ग डे स्पीसीज जैसे कि कॉटन पिंक बोलवर्म हो गया। इसके बाद नेक्स्ट फैक्टर आते हैं atmospheric pressure and air currents. देखो atmospheric pressure बिल्कुल थोड़ा कम इंपॉर्टेंस का है, अगर हम moisture और temperature के रिलेशन में बात करें तो atmospheric pressure का इतना ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी जो लोकस्ट होते हैं वो थोड़ी अबनॉर्मल एक्टिविटी दिखाते हैं। अगर कोई स्टॉर्म या फिर कुछ भूकंप जैसा आने को हो तो जब प्रेशर लो हो जाता है, atmospheric pressure लो हो जाता है, तब वो कम या अबनॉर्मल एक्टिविटीज़ दिखाते हैं। तो ये एक एग्जाम्पल आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है air currents. Air currents specially वही कि या कुछ इंसेक्ट्स के ऊपर के डिस्पर्जल को अफेक्ट कर सकती हैं, बाकी कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है नहीं। इसके अलावा कुछ अदर पैरामीटर्स भी हैं जैसे कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन हो गया, माइक्रो environment हो गया, इसके अलावा बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हो गए, ये भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी इंसेक्ट के डेवलपमेंट में डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली। तो इस पूरे वीडियो लेक्चर में हमने देखा कि abiotic factors इंसेक्ट्स के डिस्पर्जल और डिसेमिनेशन में किस तरीके से अफेक्ट अफेक्ट करते हैं। देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो पहले आपको abiotic factors के बारे में पता होना चाहिए, फिर जब आप अगर किसी एक एग्जाम्पल को बता रहे हो, जैसे सपोज temperature है, तो temperature में आपको बताना होगा कि ten to fifteen to thirty degree Celsius हर एक इंसेक्ट के लिए एक फेवरेबल temperature होता है। जीरो डिग्री पे ऑलमोस्ट की ग्रोथ सीज हो जाती है, ऑलमोस्ट का डेवलपमेंट सीज हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसे इंसेक्ट भी हैं जो जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे ग्रो कर सकते हैं, तो वो एक particular wide range of temperature हो गया जिसमें कि अलग-अलग इंसेक्ट्स के लिए ये अलग-अलग temperature सूटेबल हैं। एक दो एग्जांपल्स के साथ आप उनको समझा सकते हैं। डायरेक्टली डेफिनेशन पूछी जा सकती है कि हाइबरनेशन और एस्टिवेशन क्या होता है, यह अभी हमने देखा। उसके बाद ये आप desert locust, Schistocerca gregaria, Sitophilus oryzae rice weevil है, इनका एग्जाम्पल्स दे सकते हैं कि temperature कैसे अफेक्ट करता है। नेक्स्ट आता है moisture. Moisture जो है वो रिलेटिव humidity को, यहाँ पर रिलेटिव humidity की बात हो रही है तो रिलेटिव humidity काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि most of the body part of the insects होता है वो बेसिकली पानी से मिलके बना होता है, तो moisture का कम या ज़्यादा होना environment में काफ़ी अफेक्ट करता है इंसेक्ट की पॉपुलेशन को। फिर rainfall, rainfall भी जो है वो क्लोजली रिलेटेड होती है humidity के ऊपर क्योंकि rainfall ही डिसाइड करती है रिलेटिव humidity को। नेक्स्ट आता है light. तो light की जो विजिबल वेवलेंथ होती है 400 से 700, उसके बीच की जो light होती है वो ज़्यादा सूटेबल होती है। डायूरनल इंसेक्ट और नॉक्टर्नल इंसेक्ट्स क्या होते हैं इसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। atmospheric pressure और air currents किस तरीके से इंसेक्ट के डिसेमिनेशन को अफेक्ट करती हैं, ये सारी चीज़ें हमने देखी। और इससे बेसिकली अगर पूछा जाता है तो चार या पाँच नंबर का क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है कि एक्सप्लेन कीजिए abiotic factors को, डिफरेंट abiotic factors को, कि वो किस तरीके से इंसेक्ट के डिसेमिनेशन, उसकी फेकेंडिटी रेट, उसके डिस्पर्जल और उसके लाइफ साइकिल या लाइफ साइकिल की जो डेवलपमेंट स्टेजेस हैं उसको अफेक्ट करते हैं। होपफुली आपको सारा कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। Thank you.